Welcome student, स्वागत है आप सभी का triple C WiFi study channel पर। गुड इवनिंग टू ऑल। तो आप सभी के लिए क्लास स्टार्ट हो चुकी है और आज की इस क्लास में 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो आप सभी लोग इस क्लास को एक बार लाइक कर देना और शेयर कर देना ताकि और भी स्टूडेंट्स क्लास को ज्वाइन कर सकें। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस क्लास की। और आज का सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जनक किसे कहा जाता है? तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या होगा? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई का जनक किसे कहा जाता है? तो यहां पर आपका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, जॉन मैकार्थी। ध्यान रखना है, जॉन मैकार्थी को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जनक कहा जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, पहली एआई प्रोग्रामिंग भाषा कहा गया, यानी कि पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रोग्रामिंग भाषा किसे कहा गया? तो सही जवाब आपका क्या होगा? और ये सभी क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, तो ध्यान से पढ़ना सारे क्वेश्चन। ठीक है, तो यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, लिस्ट यानी कि लिस्ट प्रोसेसिंग, ध्यान रखना है, इसका पूरा नाम होता है लिस्ट प्रोसेसिंग। ठीक है, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, आरपीए का अर्थ होता है, आरपीए का अर्थ होता है, सही जवाब यहां पर आपका क्या होगा? तो राइट आंसर होगा option B, robotic process automation. ठीक है, ध्यान रखना है, रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन होता है आरपीए का पूरा नाम। अगला क्वेश्चन है, एसएमटीपी प्रोटोकॉल का पोर्ट नंबर है। एसएमटीपी यानी कि सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल का पोर्ट नंबर पूछा गया है, तो सही जवाब क्वेश्चन नंबर फाइव का क्या होगा? तो यहां पर ध्यान रखना है 25 होगा, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, इक्वल Floor 1209,11 का परिणाम होगा, मीन्स इसका रिजल्ट क्या आने वाला है, तो सही जवाब क्या होगा? तो यहां पर आपका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा 1199। ठीक है, ऑप्शन सी होगा। और इस पर हमने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कैसे Floor फार्मूला काम करता है और भी बहुत सारे फार्मूले वहां पर डिस्कस किए हैं, तो उस वीडियो को आप लोग देख लेंगे तो पता चल जाएगा कि ये कैसे यहाँ पर निकल के आता है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, यूनिक्स में किसी फाइल का प्रिंट प्राप्त करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? तो यहां पर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया? ठीक है, तो यहां पर किस संस्था ने भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किया? क्वेश्चन नंबर सेवन में सही जवाब क्या होगा? तो ध्यान रखना है सी डैक के द्वारा किया गया, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, सी डैक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केवाईसी का अर्थ है, तो यहां पर आपका केवाईसी का क्या अर्थ होगा?
तो यहां पर आपका राइट आंसर होगा नो योर कस्टमर। केवाईसी का मतलब होता है know your customer, option number एक करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है आरटीजीएस में टी का अर्थ है। तो आरटीजीएस में टी का मतलब होता है टाइम, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, है ना। रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट इसका पूरा नाम होता है, ध्यान रखना है। आरटीजीएस का फुल फॉर्म होता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, जिसमें टी का मतलब होता है टाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है बैंक द्वारा ऋण उपलब्ध कराया जाता है होम, एजुकेशन, व्हीकल या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो बैंक द्वारा ऋण आपको इन सभी पर उपलब्ध कराया जाता है, तो ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा आपका right answer, option number D. Next question दिया गया है निम्न में कौन सी विधि प्रमाणीकरण की न्यूनतम सुरक्षित विधि है? तो यहां पर आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा पासवर्ड। अगला क्वेश्चन है ईमेल के जनक कौन है या ईमेल का जनक किसे कहा जाता है? तो यहां पर आपका सही जवाब क्या होगा, ईमेल का जनक किसे कहा जाता है? तो ध्यान रखना है यहां पर आपका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा रे टॉमलिंसन, ठीक है, जिन्हें ईमेल का जनक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है पीओएस है, यानी कि पीओएस का पूरा नाम क्या होता है? तो पीओएस का मतलब होता है point of sale, option A आपका राइट होगा, point of sale. Next question दिया गया है आधार एक बारह अंकों का संख्या कार्ड है, यूआईडीएआई द्वारा जारी पहचान पत्र है, एक बचत खाता है या फिर ए और बी दोनों। तो आधार क्या है, इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा? तो यहां पर आपका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, ए और बी दोनों। आधार एक बारह अंकों की संख्या कार्ड भी है और यूआईडीएआई द्वारा जारी पहचान पत्र भी है, यानी कि ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है पैन का अर्थ है एक kind of account, primary account number, permanent account number या फिर पोजीशन अकाउंट नंबर। तो यहां पर आपका सही जवाब होगा permanent account number, option C correct answer होगा, परमानेंट अकाउंट नंबर, ठीक है। और अगर यहां पर ऑप्शन मिलता है पर्सनल एरिया नेटवर्क का तो उसे भी आप सही करेंगे। वैसे पैन का मतलब भी होता है पर्सनल एरिया नेटवर्क, लेकिन यहां पर ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है, तो यहां पर आपको सही करना है permanent account number. Okay, one time password क्यों सुरक्षित है? तो यह जनरेट करना आसान है, इसको शेयर नहीं कर सकते हैं, यह हर एक्सेस के लिए भिन्न है, यह एक जटिल एनक्रिप्टेड पासवर्ड है। तो वन टाइम पासवर्ड यानी कि ओटीपी क्यों सुरक्षित है? सही जवाब क्या होगा?
तो यह हर एक्सेस के लिए भिन्न है, है ना। ये हर बार आपको ओटीपी एक नया मिलता है, कुछ ही समय के बाद में ओटीपी आपका आ, उससे आप काम नहीं चला सकते, मीन्स जब भी दोबारा लॉगिन करेंगे तो फिर से एक ओटीपी आपको दिया जाएगा। तो ये हर बार एक्सेस के लिए भिन्न होता है, इसलिए ये सुरक्षित है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, इनसे कौन सी मोबाइल बैंकिंग सेवा है? इनमें से कौन सी मोबाइल बैंकिंग सेवा है? तो सही जवाब क्या होगा? तो बैलेंस की जांच करना, खाता लेन देन करना, भुगतान करना, उपरोक्त सभी हो जाएगा आपका राइट आंसर ऑप्शन डी, ये सभी है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, आईएमपीएस लेन देन शुरू करने हेतु निम्नलिखित में से क्या एक माध्यम नहीं हो सकता है? तो यहां पर आपका सही जवाब ऑप्शन बी होगा, पैन। ठीक है, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, आईआरसीटीसी एक है प्लास्टिक मनी, ईमेल सेवा प्रदाता, रेलवे सेवा प्रदाता या फिर ई वॉलेट। तो आईआरसीटीसी क्या है? एक रेलवे सेवा प्रदाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा कार्य इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से नहीं किया जा सकता है? इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से कौन सा कार्य नहीं कर सकते हैं? ऋण के लिए आवेदन करना, खाते से नकद निकालना, खाते का विवरण देखना या हाल ही के कार्य का विवरण देखना। तो यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, खाते से नकद निकालना। ये वाला कार्य आप नहीं कर सकते हैं, खाते से नकद नहीं निकाल सकते हैं ना इंटरनेट बैंकिंग से। तो ये ऑप्शन बी आपका करेक्ट होगा, बाकी का आप सारा कार्य कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, आरटीजीएस का पूर्ण रूप क्या है या आरटीजीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यहां पर आपका राइट आंसर होगा real time gross settlement, option B हो जाएगा। आरटीजीएस का मतलब होता है real time gross settlement. Next question दिया है, आधार सीडिंग क्या है? बैंक खाता से आधार जोड़ना, आधार कार्ड को पोस्ट ऑफिस से जोड़ना, आधार कार्ड को गैस कनेक्शन से जोड़ना या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आधार सीडिंग का क्या मतलब होता है? तो आधार सीडिंग का मतलब होता है बैंक खाता से आधार जोड़ना। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, डीएफएस का विस्तारित रूप क्या है? तो यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option D, digital financial service. Okay, digital financial service होता है डीएफएस का फुल फॉर्म। अगला क्वेश्चन है, बैंकिंग क्षेत्र में अधिक संख्या में चेकों के तेज निस्तारण के लिए निम्नलिखित में से कौन प्रयुक्त होता है?
तो यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा M I C R, option D आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है यूपीआई का अर्थ है या यूपीआई का फुल फॉर्म होता है। तो यहां पर यूपीआई का पूरा नाम क्या होगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा unified payments interface, option A correct answer होगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है आईएमपीएस का अर्थ है। तो आईएमपीएस का मतलब होता है इमीडिएट पेमेंट सर्विस, ठीक है, ऑप्शन सी होगा यहां पर, ध्यान रखना है, इमीडिएट पेमेंट सर्विस होता है आईएमपीएस का फुल फॉर्म। अगला क्वेश्चन दिया गया है नेट बैंकिंग की सुविधा कौन-कौन से बैंक प्रदान करते हैं? State Bank of India, HDFC bank, Bank of Baroda या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो नेट बैंकिंग सुविधा आपको कौन-कौन से बैंक प्रदान करते हैं? फिलहाल यहां पर ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा, यानी कि ऑल ऑफ दीज, ये सभी बैंक आपको नेट बैंकिंग की सुविधा प्रदान करते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है एटीएम कम डेबिट कार्ड पर मुद्रित संख्या में कितने अंक होते हैं? तो जो आपका एटीएम डेबिट कार्ड होता है उसमें कितने अंक होते हैं? तो सही जवाब ऑप्शन सी होगा, 16 होते हैं, उसमें 16 अंक होते हैं, ध्यान रखना है। और ये सभी क्वेश्चन आपके टॉप क्वेश्चन हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए ट्रिपल सी एग्जाम के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है वीसीसी की फुल फॉर्म क्या होती है? तो वीसीसी का मतलब होता है blind carbon copy, option B हो जाएगा यहां पर आपका right answer, blind carbon copy, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है गूगल क्रोम में वर्तमान पेज को बुक मार्क करने के लिए हम डैश दबाते हैं। अगर आप वर्तमान पेज को बुक मार्क करना चाहते हैं तो कौन सी की प्रेस करना पड़ता है? तो यहां पर आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, कंट्रोल डी आप प्रेस करेंगे, है ना, जिससे आपका जो करंट पेज होगा उसको आप बुक मार्क कर पाएंगे। और आज की क्लास बस यहीं तक। उम्मीद करता हूं आप सभी को क्लास अच्छी लगी होगी। क्लास अगर अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करना, शेयर करना, और जो भी साथी चैनल पर फर्स्ट टाइम है आप लोग चैनल को subscribe करें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन भी आप सभी को मिलते रहें। Okay, thanks for watching, thank you, good night all.